प्राइवेट सेक्टर के बैंक Yes Bank ने अपने जून तिमाही के कारोबारी आंकड़े रिलीज कर दिए हैं। बैंक ने बताया कि पहली तिमाही में बांटे गए लोन्स और एडवांसेस पिछले साल के मुकाबले 15 प्रतिशत बढ़ गए हैं। इसी दौरान डिपॉजिट्स भी 21 प्रतिशत बढ़ गई हैं। बाजार बुधवार के कारोबार में इन आंकड़ों पर रिएक्ट कर सकता है। मंगलवार के कारोबार में स्टॉक शून्य दशमलव आठ प्रतिशत की गिरावट के साथ तेईस दशमलव आठ छः के लेवल पर बंद हुआ। Loan and deposit statistics. Bank के द्वारा दिए गए आंकड़ों के अनुसार पहली तिमाही में डिपॉजिट्स दो दशमलव दो नौ लाख करोड़ रुपए के लेवल पर रहे, जो कि एक साल पहले करीब दो लाख करोड़ रुपए थे। दूसरी तरफ कुल जमा पिछले साल के मुकाबले 21 प्रतिशत की बढ़त के साथ दो दशमलव छः चार लाख करोड़ रुपए रहे। एक साल पहले ये आंकड़ा दो दशमलव एक नौ लाख करोड़ रुपए था। पहली तिमाही में बैंक का क्रेडिट टू डिपॉजिट रेशियो छियासी दशमलव चार प्रतिशत रहा, जबकि एक साल पहले ये रेशियो इक्यानवे दशमलव तीन प्रतिशत था। लिक्विडिटी रेशियो तिमाही के दौरान सुधार के साथ एक सौ सैंतीस दशमलव आठ प्रतिशत पर आ गया। स्टॉक परफॉर्मेंस। मार्च तिमाही में बैंक का मुनाफा 123 प्रतिशत की बढ़त के साथ चार सौ बावन करोड़ रुपये रहा। नेट इंटरेस्ट मार्जिन दो दशमलव चार प्रतिशत पर स्थिर रहा। तिमाही के अंत में बैंक की बैलेंस शीट चार लाख करोड़ रुपये के पार हो गई। मार्च तिमाही के बेहतर प्रदर्शन के बावजूद ब्रोकरेज हाउस स्टॉक को लेकर ज़्यादा भरोसा नहीं जता रहे हैं। आईसीआईसीआई बैंक ने 20 के लक्ष्य के साथ बिक्री की सलाह दी है। स्टॉक फिलहाल 24 के लेवल पर कारोबार कर रहा है। एक साल पहले स्टॉक 17 के लेवल से नीचे था। इसी साल फरवरी में स्टॉक 30 के लेवल से ऊपर पहुंच गया था। डिस्क्लेमर, Equity News का विजन भारत में वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा देना है। हम जो सामग्री पोस्ट करते हैं वह विशुद्ध रूप से शिक्षा और मनोरंजन के उद्देश्य से है। हम सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार नहीं हैं, इसलिए हम कोई निवेश या वित्तीय सलाहकार सेवाएं प्रदान नहीं करते हैं। आप अपने पैसे और अपने फैसलों के लिए पूरी तरह जिम्मेदार होंगे। कृपया अपने वित्तीय निवेश के लिए किसी सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार से परामर्श लें।